तुम्हें ना दस किताबे नी खरीदी नी तुम दस किताब पढ़ भी नी पाओगे बहुत लोग तुम्हें बोलेंगे कि ये वाली किताब भी ले ले वो वाली किताब भी ले ले हमें ना पढ़ना है घर को लाइबरेरी नी बनाना है जो जो चीज तुम्हें मैं बता रहो ना बस तुम इतना फोलो कर लो फार दोगे तुम आप ये मत सोचना कि भाया उसने तो दस किताबे खरीद ली तो वो तो टोपर बन जाएगा और मैं पीछे रह जाओंगा कभी भी डिमोटिवेट मत हो ना आपकी पास अगर दो किताबे हैं और उसकी पास दस किताबे हैं और आप ज्यादा हार्ड वर करते हो ना तो आप उस दस किताबों वाले बच्चे से आगे निकल जाओगे तो आज की वीडियो के अंदर यार मैं आपको ना क्लास 10 की बैस्ट बुक्स बताने वाला हूं फॉर फिजिक्स येस देखो यार फिजिक्स के अंदर है आपके टोटल पांच चैप्टर है जिसमें से आपका एक चैप्टर कट हो चुका है ठीक है सोर्सिज ओफ एनरजी व बता रहुं ना वो सिरफ और सिरफ फिजिक्स के लीए नहीं है वह आपकी बाइयोलोजी और केमेस्टर के लिए अच्छे से चलेंगे टेक है तो लिखने के लिए यहाप फिजिक्स लिखा है लेकिन जो मैं बुक्स बता ing वह आपकी तिनों मैं राएंगी बायो तो आज की वीडियो गंदर यार मैं आपको बेस्ट बुक्स बताने वाला हूँ और यह ना बिलकुल आपका जो लेटेस्ट करिकुलम आया है जो नया करिकुलम में आया ना सी बेसी से उसके बेसी से पर मैं बता हुआ ठीक है जितनी भी बुक्स पुरानी चलती आ रही है उन उससे पहले ने आपको एक स्टोरी बताता हूं बहुत छोटी सी और भुत ही प्यारी स्टोरी है एक गाव था उसमें क्या हुआ गाव में पानी खतम हो गया लोगों के पास मतलब पीने तक पानी नहीं था तो एक इंसान ने क्या किया उसने जमीन खोदनी शुरू कि वह य थोड़ा सा और आगे जाके खोदी फिर उसने फिर से इतनी खोदी फिर उसको लगा यार यहां भी पानी नहीं है लेकिन एक्चुली में जो पानी था वो यहां था यह सारा पानी है तो बेसिकली अगर वो तीन जगए अलग-अलग महनत करने के वो अगर एक जगए अच्छे से महनत करता अगर एक जगए ही अच्छे से खोदता तो उसको पानी इजिली मिल जाता तो इस टोरी से आपको क्या समझ में आया कि हमें दस जगए नहीं भटकना है हमें बस एक जगए अच्छे से फोकस करना है तो यहां से आपको क्या समझाया कि हमें नहीं दस किताबे न के ज्यादा नबर आएंगे जिस बड़िके ने दो किताबे अच् technically आएंगे तो आपको दस खरीदी इन हम बस दो खताबे खरीदेंगे और उनी से न हम पर बन जाएंगे हैं तो प्रहर कि प्यार मोहबत सब दोखा है बेटा NCRT पढ़ ले अभी मोखा है येस NCRT क्या है कुईन है ठीक है सच बता रहा हूं जो लड़का NCRT को स्किप कर देगा ना उसको भगवान स्किप कर देगा सच कह रहा हूं उसको भगवान भी नहीं बचा सकता NCRT करे बीना अगर तुम किसी और किताब को हाथ भी लगा रहे हूं उससे बड़ा पाप होई नहीं सकता NCRT सबसे पहले करनी है clear NCRT is queen yes NCRT करे बीना किसी और किताब को टच भी नहीं करना है क्या नहीं करना छूना भी नहीं समझ में आई बात तो सबसे पहले हमारा करम धरम क्या है NCRT complete करना है NCRT की जितनी भी back exercise है वो अच्छे से करनी है NCRT की जो theory है वो अच्छे से करनी है NCRT के जो chapter के अंदर वाले जो questions है वो भी अच्छे से करने और NCRT के physics के अंदर तो आप जानते हो numericals आते हैं तो physics के जो numericals है NCRT वाले specially अच्छे से करने है जब ये सारी चीज़े हो जाए जब NCRT आपके बिल्कुल fingertips पे clear हो जाए कि आपको ऐसे लगे कि अब तो NCRT में से कुछ भी आजाए मैं कर लूँगा उसके बाद आपको अगली किताब पे चलना है जब NCRT हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है उसके बाद आपको टेक्स्ट बुक या फिर इसको रेफरेंस बुक भी बोल सकते हो एक ही बात होती है उसके बाद आप एक रेफरेंस बुक फोलो करोगे कब फोलो करनी है जब आपकी NCRT कम्पलीट हो जाए अब यहाँ पर देखो आपको दो बुक्स की फोटो दिखरी होगी यह है आपकी एसचांद इसको कई बच्चे लखमीर सिंग भी बोलते है तो बेसिकली क्या है इसमें इसका जो राइटर है ना वो लखमीर सिंग है ठीक है यहाँ पे देखो नाम भी लिखा हो है एंड जो पब्लीकेशन है ना वो इसका एछ्चांद है तो चाहे आप एछ्चांद बोलो चाहे लखमीर सिंग बोलो यह की बात है तो सबसे best reference book में एक तो ये वाली आती है और दूसरी best reference book में पर्दी publication आती है ये भी one of the one of the क्या मतलब मैं तो इसको सबसे best मानता हूँ मतलब अगर एक तरीके से मैं बोलू न ये पर्दी publication जो है वो एसचांद से भी better है ये एसचांद colorful book है ये colorful नहीं है बस इतना फरक है तो अगर आप ऐसे student हो जिसको एर colorful book पढ़ना पसंद है उसको मैं बोलूँगा कि आप एसचांद ले लेना और अगर कोई ऐसा बच्चा है जिसको color वगेरा से कोई फरक पढ़ता नहीं है तो वो बच्चा परदी publication book ले सकता है दोनों ही काफी बढ़िया book है ये आपकी choice के उपर है कि आपको colorful book पसंद है या फिर simple book पसंद है दोनों ही one of the best books है और काफी बच्चे पता क्या गलती करेंगे वो ना दोनों खरीद लेंगे ये गलती नहीं करनी है समझ में आई बात इन दोनों में से कोई सिर्फ آپको एक ही खरीद ले है clear क्योंकि दोनों book है ना काफी मोटी किताबे है और तुम अगर दोनों किताबे खरीद लोगे ना तो तुम पढ़ ही नहीं पाऊगे तो आपको इन दोनों में से कोई एक ही बुक फोलो करनी है दोनों बड़िया बुक है काफी यह लगा लो ओल्मोस्ट बराबर लेवल की बुक्स है समझ में आई बात तो इन दोनों बुक में से आप एक बुक फोलो कर सकते हो इन बुक्स को फोलो करने का फाइदा क्या है जब आपकी NCRT कम्प्लीट हो जाएगी न तो एक तरीके से आपके जितने भी Physics के चंसेप्ट है न वो क्लिर हो जाएंगे लेकिन Physics के अंदर क्या होता है Numerical और Numerical में क्या होता है Numerical की आप जितनी भी practice करोगी न तनी कम है इसलिए आपको physics में और भी बहुत सारे numerical चाहिए लेकिन NCRT के अंदर तो limited numerical है उस time आपको reference book help करेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारे आपके extra questions मिलेंगे बहुत सारे extra numericals मिलेंगे जिससे क्या होगा आपकी और भी practice हो जाएगी और जो concept है वो और भी आपको अच्छे से clear हो जाएगा clear everyone NCRT करने के बाद आप या तो exchange या फिर publication इन दोनों में से कोई एक book ले सकते हो clear इसके बाद आपकी अगली book आपको कौन से follow करनी है उसके बाद आपको follow करना है caution bank क्या follow करना है caution bank caution bank आपको किस time खरीदना है यह मैं आपको ध्यान से समझना caution bank आपको शुरुआत में मत ले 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 ठीक है caution bank आपको कब खरीदना है जब आपके paper में 3 से 4 महीने का time हो जैसे कि for example आपके पता ही इस बार आपके जो paper हो 15 February को शुरू होने वाले cbc ने already बता दिया न कि इस बार जो आपके paper हो 15 February को शुरू होंगे तो उसका मतलब आपको caution bank कब खरीदना है आपको almost October के time खरीदना है समझ में आई बात October से पहले आप caution bank को खरीदना मत क्योंकि almost ज़्यादा तरवच्चों का क्या होता September में जाकि उनका syllabus complete होता है तो October के आसपास अगर आप caution bank करीद होगे तो ठीक रहेगा उससे पहले खरीद होगे तो आप अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाऊगे क्योंकि starting में आपका जो focus है वो syllabus completion पर होना जीए ज़्यादा practice पर starting में focus मत करना एक बार आप अपना syllabus complete कर ले ना उसके बाद आप caution bank ले सकते हो clear तो October के time आप caution bank खरीद सकते हो आप caution bank में कौन-कौन से caution bank बढ़िया रहते हैं एक Oswal वाले caution bank है और दूसरा है edu cart वाले दोनों ही काफी बढ़िया caution bank है मेरे साबसे one of the best है सबसे ज़्यादा यही वाले caution bank बखते हैं और मेरे पास दोनों रखे हुए हैं और मैंने दोनों अच्छे से पड़े हैं दोनों ही बढ़िया हैं बाकि आप अगर चाहते हो कि मैं इन दोनों के बीच में comparison वाला वीडियो ले क्या हूँ मैं उसके उपर वीडियो बना दूँगा आप प्लीज मेरे को कमेंट कर देना अभी के लिए मैं आपको यह बोलूँगा कि आप इन दोनों में से कोई सा भी ले सकते हो दोनों ही काफी बढ़ी है तो caution bank आपको कब खरीदना है October के टाइम खरीदना है इन दोनों में से कोई एक ही खरीदना है clear इसके बाद आपके आते हैं sample paper देखो अब sample paper हर बच्चे को नहीं खरीदने है क्यों? देखो caution bank के अंदर already है ना आपके sample paper होते है तो जो बच्चा caution bank ले लेगा उसको sample paper नहीं खरीदने है और जो बच्चा sample paper खरीद रहा है उसको caution bank नहीं लेना है या तो आप caution bank लो या फिर आप sample paper लो इन दोनों में से कोई एक लेना ठीक है? क्योंकि आप caution bank के साथ sample paper soul नहीं कर पाओगे क्योंकि सिरफ आपके पास science थोड़ी है आपके पास Hindi, English, SST बाकी subject भी तो है तो आप इतना time बाकी subject में नहीं दे पाओगे अगर आप caution bank और sample paper दोनों ले लेते हो तो इसलिए या तो आप caution bank लेना या फिर आप sample paper लेना इन दोनों में से एक लेना अब किन बच्चों को caution bank लेने चाहिए और किन बच्चों को sample paper लेने चाहिए ये मैं आपको बता देता हूँ तो देखो यार caution bank है थोड़े से costly आते है around 500 रुपए के आसपास आते है ठीक है एड़ वही पे जो sample paper है ये करीब 300 रुपए के आसपास आते है तो अगर आपका budget issue है अगर आपको लग रहा किया भाया मैं 500 रुपए क्या caution bank नहीं ले सकता तो आप उस time sample paper ले लो ठीक है अगर आपका budget कम है तो आप sample paper ले सकते हो लेकिन अगर आपका budget ठीक ठाक है तो आप उस time caution bank ले सकते हो caution bank जादा बैटर रहेगा क्योंकि obvious सी बात है caution bank जो होता न वो थोड़ा सा मोटा होता है उसके अंदर जादा questions होते है clear और मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ अगर कोई बच्चा इस वीडियो को December या फिर January के time देख रहा न तो उस बच्चे को caution bank नहीं लेना है clear लेकिन अगर आप December जनवरी से पहले देख रहे हो तो आपके फिर budget के इसाप से depend करता है कि आप 300 रुपे का sample paper लेना चाहोगे या 500 रुपे का caution bank ठीक है value for money मैं sample paper को बोलूँगा क्योंकि almost sample paper के और caution bank के जो caution होते हैं वो सेम होते हैं क्योंकि फिर वो आपके budget से बाहर चली जाएंगी 300 रुपे का ये लोगे 500 रुपे का वो लोगे तो मैं उस चीज़ को support नहीं करता हूं ठीक है या तो sample paper लेना या फिर caution bank लेना clear everyone और sample paper देखो यार नाम से पता चल रहा है कि इसके अंदर आपको क्या मिलेंगे इसके अंदर आपको cbse का जो नया latest pattern ना उसके इसाब से जो आपके sample paper है वो इसके अंदर आपको मिलेंगे ठीक है तो यह सब मैंने आपको बता दिया एक बहुत important चीज़ यहां पर लिखी हुई है सिरफ किताबे खरीदने से कुछ नी होता सचाई हैं यह यह क्या है जीवन की सचाई है लेकिन फिर भी वो उसके अंदर उनसभी किताबों की knowledge नहीं होती तो जरूरी नहीं कि आ आपको दस किताबे खरीदनी है दस किताबे खरीदने वाला टोपर नी बनता टोपर कौन बनता है जो दो किताबों को भी अच्छे से कर ले आपको याद भी होगा स्टार्टिंग में देखो मैंने आपको स्टोरी भी बताई थी कि आपको दस किताबे आधी नहीं करनी है आपको दो किताबे करनी है लेकिन अच्छे से करनी है तो सिरफ किताबे खरीदेने से कुछ नहीं होता आप यह मत सोचना कि भाया उसने तो 10 किताबे खरीद ली तो वो तो टॉपर बन जाएगा और मैं पीछे रह जाओगा कभी भी डिमोटिवेट मत होना आपके पास अगर दो किताबे हैं और उसके पास 10 किताबे हैं और आप जादा हार्ड वर करते हो न तो आप उस 10 किताबों वाले बच्चे से आगे निकल जाओगे मैं इस बात की गैरेंटी देता हूँ समझ में आई बात ठीक है तो जितने भी आप किताबे खरीद रहे हो उनको पढ़ना है खरीद के न लाइबरे निनी बनानी रखनी निये किताबे ठीक है रखे रखे से आपके दिमाग में निकुसेंगी वो वो जब खोलोगे जब पढ़ोगे जब अपने हाथ से कोशन सोल करोगे तब वो उन किताबों का आपको फाइदा होगा सिर्फ किताबे खरीदने से कुछ नहीं होता समझ में आई बात तो यार मेरे ख्याल से आपको सारी चीज़े अच्छे से समझ आ गई होगी कि किस बच्चे को किस टाइप की बुक्स खरीदनी चीए और सबसे पहले आपको क्या करना है NCRT करनी है उसके बाद आपको रेफरेंस बुक करनी है उसके बाद या तो कोशन बैंक करना या फिर सेंपल पेपर करना डिपेंड ओने और बजट तो मेरे ख्याल से आपको ना सारी चीजी अच्छे से समझ आ गई होंगी ठीक है अब यार मैं एक बहुत ही गजब की चीज़ आपको बताने वाला हूँ सम्थिंग बीग इस कमिंग आपने देखा मैंने कुछ लिखा है यहां पे एक बहुत ही कुछ बड़ी खतरनाक चीज आने वाली है यहार मैं आपके लिए इतनी खतरनाक चीज लेकर आने वाला हूँ मतलब ना तो आपने आज तक वो चीज किसी यूट्यूब चैनल पर देखियोगी ना आपने आज तक वो चीज किसी एड़िटेक कमपनी के अंदर देखियोगी इतनी खतरना को इतनी धासू चीज लेकर आने वालों कि मतलब आपके ना आखे फटी की फटी रह जाएगे कि भाया ये क्या ले आया आप उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा सिरफ और सिरफ चैनल को सब्सक्राइब करना है क्योंकि जब चैनल को सब्सक्राइब करोगी तभी तो पता चलेगा कि क्या बड़ा आने वाला है अगर आप चैनल को सब्सक्राइब ने करोगी तो आप मिस कर दो कितनी बड़ी चीज इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि वो जो सब्सक्राइब वाला बटन ने जल्दी से दबा दो क्योंकि मैं देखता हूं यार बहुत सारी बचे ना सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं इसलिए मैं तुम्हें याद दिला रहा हूं कि वह सब्सक्राइब कर दो और लाइक इतनी खतरनाक चीज में लेकर आ रहूं आपके लिए तो इतना तो बनता है यार कि तो वीडियो को शेर कर दो किसके साथ शेर करना है अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट के साथ ताकि यार उनको भी पता चल जाए कि भीया साइंस के लिए कौन सी बुक्स बैस्ट है और साथ इसमें आरे एक प्यारा सा कमेंट करके बताना कि यह जो वीडियो यह आपको कैसे लगे दिए तो चलो गाइज मिलते फिर अगले वीडियो में नए टोपी के साथ तब तक ले गुद बाई एंड है नाइस टे